नमस्ते, मेरे चैनल k Dhana laxmi home cook में आप सभी का स्वागत है। आप सभी को हैप्पी Navratri. तो Navratri और vrat ke liye बढ़िया halva banate hain. देखिए, आप इसे प्रसाद में चढ़ा सकते हैं या फिर आप इसे vrat में खा भी सकते हैं। तो इसे शुरू करेंगे। चलिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कीजिए। देखिए, गैस जलाकर कढ़ाई गरम करें और एक कप मतलब एक टेबलस्पून घी ले और इसमें dry fruits को हल्के से फ्राई कर ले। घी, घी आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मैं एक टेबलस्पून ले ली हूँ घी। देखिए फ्राई हो गए हैं। अब इसे घी से बाहर निकाल के 1 कप सूजी को उसी घी में फ्राई कर लेते हैं। चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक करें और वीडियो पसंद आ रही है तो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें जो नए हैं। तो देखिए गोल्डन ब्राउन कलर में सूजी फ्राई हो गई है। उसके बाद हम जिस कप से सूजी लिए उसी कप से 3 कप पानी ले रही हूँ मैं, वही कप से एक ही नाप से ले रही हूँ। तो देखिए बराबर 3 कप है। इससे एक बार अच्छे से चला लीजिए और ज़रा सा ए वन पिंच साल्ट भी डालें इसमें। नमक डालकर आंच को मीडियम में रखें। एक बार चलाने के बाद ढक लेते हैं। ढकने के बाद आंच को मीडियम लो कर लेते हैं। सिम में से कुक होने देते हैं। देखिए 2 से 3 मिनट बाद अच्छे से चला लीजिए। देखिए कुक हो गई है सूजी। अब उसी कप से जैसे हम सूजी लिए थे उससे मैं आधा कप ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मैं आधा कप सू, सू, 1 कप सूजी के लिए आधा कप शुगर ली हूँ, आप अपने हिसाब से ले लीजिए। घी और शुगर आप अपने मनपसंद, जितना ज़्यादा पसंद है कम पसंद है ले सकते हो। देखिए 1 मिनट के बाद और एक कुक हो गई है। शुगर डालने के बाद अब ilayachi pawder डालकर अच्छे से चला लीजिए। अब कढ़ाई छूट रहा है, अब ये बनने लग गया है। गैस को बंद कर दीजिए और एक बार चला लीजिए। फिर ये सर्व करने के लिए तैयार है। गैस बंद करने के बाद चला रही हूँ। देखिए कढ़ाई छूट गई, अभी बन गई है। अब इसे सर्व कर लें।
dry fruits को आप ऊपर से सजा सकते हो या फिर हलवा में भी आप मिला सकते हो। तो इसी तरह अच्छी वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। Thanks for watching.